Mrs undercover मतलब एक जासूस की फिल्म, मतलब मज़ा आने वाला है। तो स्वागत है आपका असली बात मेरे साथ में। बात कर रहे हैं हम radhika apte की आज ही रिलीज़ हुई फिल्म मिसेज अंडरकवर की। फिल्म comedy थ्रिलर है। स्टोरी कुछ ऐसे है कि कॉमन मैन नाम का विलन है जो लड़कियों को मार देता है जान से। वो भी बस उन लड़कियों को मारता है जो अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहती हैं। इस कॉमन मैन ने सारे सीक्रेट एजेंट्स को भी मार दिया है। बची है बस एक हाउसवाइफ एजेंट, वो भी सिर्फ इसलिए बच गई क्योंकि कंपनी के पास इसका डेटा नहीं था। इतने सालों में एजेंसी उसे भूल गई थी, अब सब मर गए तो उसकी याद आ गई। अब वो बचाएगी कॉमन मैन से इन सबको। ये थी स्टोरी, जो कि एवरेज है, ट्रेलर से ही पूरी पता चल रही थी। वैसे तो फिल्म comedy थ्रिलर है, पर ना तो फिल्म में comedy है ना ही थ्रिल। comedy तो फिर भी पाँच परसेंट आपको लग सकती है, थोड़ी बहुत हंसी आ जाए, पर थ्रिल उसको तो भूल जाओ, चांस ही नहीं है। एक चीज़ अच्छी है फिल्म की, फिल्म में मैसेज देने की कोशिश की है कि जो औरतें घर संभालती हैं वो बस एक हाउसवाइफ नहीं है, उनको कम नहीं मानना चाहिए। एक और चीज़ अच्छी लगी मुझे, लास्ट में एक औरतों के लिए माँ दुर्गा पर गाना बना है, वो काफ़ी सूदिंग गाना है। और बुरी चीज़ मुझे ये लगी कि राधिका ने काफ़ी बुरी एक्टिंग करी है। वो काफ़ी सही एक्टिंग करती थी, बट इस फिल्म में तो बहुत बुरी एक्टिंग लग रही है। इनफैक्ट राधिका की ही नहीं, किसी भी कास्ट की एक्टिंग अप टू मार्क नहीं है। फाइटिंग सीन्स बहुत ज़्यादा एवरेज हैं, लगता ही नहीं कोई पिट रहा है या कोई पीट रहा है। और फाइटिंग सीन्स में सबसे बुरा है जब राधिका मेन विलन से लड़ती है, मतलब कॉमन मैन से। ऐसा लगता है विलन ने पहले ही हथियार डाल दिया, भाई मेरे को मार लो, उसका मूड ही नहीं आज लड़ने का, चुपचाप मार खा रहा है। नहीं है ना ही किसिंग सीन्स वगैरह हैं, आप विद फैमिली देख सकते हो। और फिल्म में लास्ट में दिखाया जाता है कि इसका सेकंड पार्ट भी आएगा। आई होप उसमें एक्टिंग ढंग की कर लें। मैं इस फिल्म को दस में से पाँच ही स्टार दूंगी। तो दोस्तों ये था आज का रिव्यू। अगर आपको भी ये फिल्म देखनी है तो ये फिल्म जी फाइव पर रिलीज़ हुई है। अगर आप फिल्म देखें तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आपको फिल्म कैसी लगी। तब तक के लिए धन्यवाद एंड स्टे ट्यून्ड।